जब भी आपका मोबाइल लॉक हो जाता है बिल्कुल इस तरह से जैसा कि सामने मेरे हाथ में है, और आप उसे लाखों कोशिश करने के बाद जब उसे अनलॉक नहीं कर पाते हैं तो आप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। बात 10 साल पहले की या उससे भी पहले की नहीं है, जहाँ पे आपके लिए मोबाइल सिर्फ और सिर्फ कॉल करने के लिए हुआ करता था। आज के टाइम में आपका सबसे बड़ा दोस्त, साथी, सबसे इम्पोर्टेंट जो सामान है वो आज के डे, डेट में लोगों का मोबाइल ही है। और यदि वो किसी प्रॉब्लम में जाता है तो आदमी सबसे ज़्यादा परेशान हो जाता है। तो इसलिए आज के इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि यदि आपका मोबाइल, यदि वो ओप्पो का है या वो रियलमी का है या वो वीवो का है या फिर वो one plus का है और वो बाय मिस्टेक आपसे लॉक हो गया है, तो आप उसे किस तरह से ईजिली अनलॉक कर पाएंगे, जानेंगे आज के इस बेहतरीन वीडियो में। तो इस वीडियो को पूरा देखें, कंप्लीट देखें, बिना स्किप किए। यदि आप आज के इस वीडियो को देखते हैं तो आज के इस वीडियो में बताए गए मेथड को सीखने के बाद आप अपने लॉक हुए मोबाइल को अनलॉक कर पाएंगे, वो भी बिना आपके डेटा लॉस को किए हुए। जी हाँ, आपका फ़ोटोज़, वीडियोज़, डॉक्यूमेंट सारे सेफ रहेंगे और आपका हैंडसेट भी बड़े आराम से अनलॉक हो जाएगा। और हम यहाँ पे Computer का इस्तेमाल नहीं लेंगे, ना ही हम इसे हार्ड रीसेट मारेंगे और ना ही गूगल एफआरपी का इस्तेमाल करेंगे। बस कुछ सिंपल से स्टेप्स को अपनाने के बाद हम यहाँ पे आपको आपके मोबाइल को लॉक करने का मेथड बताएंगे, जो आपके लिए बहुत ही ये इजी होगा और आप इसे दूसरे के साथ शेयर भी कर सकेंगे। तो चलिए, मेरा नाम है अभिषेक सिन्हा, आप देख रहे हैं अपना चैनल रिव्यू Revealed। तो आज के इस वीडियो को यहीं पे शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आएगा और आपका यदि काम हो जाएगा तो लास्ट में जाने के पहले, मैं अभी नहीं कह रहा हूँ, लास्ट में जाने से पहले आप हमारे वीडियो को एक लाइक दे के जाएँ, या फिर आप यदि आपको पसंद नहीं आती है तो आप इसे डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस बेहतरीन वीडियो को यहीं पे शुरू करते हैं। हम में से बहुत सारे लोग ये बात अच्छे से जानते हैं, मोबाइल का लॉक होना आम आ, कोई बहुत बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, ये एक आम प्रॉब्लम है जो नॉर्मल मैक्सिमम लोगों के साथ हो जाता है। बहुत सारे केस में, बहुत सारे स्मार्टफोन में ये इसे अनलॉक करना इजी होता है वो ईमेल आईडी के ये हेल्प से, जैसे कि सैमसंग में, नोकिया में और एलजी में। लेकिन यदि आपके पास Oppo Realme Vivo का स्मार्टफोन है या फिर one plus का स्मार्टफोन है तो उसमें सिंपल मेथड से आप इसे अनलॉक नहीं कर पाएंगे, ये यहाँ पे थोड़ा जटिल हो जाता है। तो इसीलिए आपके पास यदि Oppo Realme Vivo का फ़ोन है तो आपको ये बात मैं बता दूं, मैक्सिमम लोग अपने स्मार्टफोन में जो गलती करते हैं वो आपको नहीं दोहरानी है। वो गलती क्या है, चलिए आपको मैं उसके बारे में पहले बता देता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका लॉकिंग इंटरफेस है जहाँ आपको पासवर्ड डालना है, लेकिन जब आप इसके पासवर्ड को भूल चुके हैं तो आपको यहाँ पे गलत पासवर्ड का इस्तेमाल करना नहीं है, क्योंकि मैक्सिमम लोग यही गलती करते हैं। आपने देखा होगा या फिर आपने अपने फ़ोन में भी तो इसे रियलाइज किया होगा, जब आप यहाँ पे गलत पासवर्ड को इस्तेमाल करते होंगे तो आपको यहाँ पे कुछ सेकंड का टाइमर आ जाता है, जैसे 30 सेकंड का। अब उसके बाद यदि आप 30 सेकंड के पार होने के बाद यदि आप पासवर्ड इसमें ट्राई करेंगे तो वो टाइमिंग बढ़ता जाएगा, एक मिनट, एक घंटा, फिर बहत्तर घंटे में वो चेंज हो सकता है। यदि आप तब भी नहीं मानेंगे और ख़ुद से इसे खोलने की कोशिश करेंगे, वो भी गलत पासवर्ड को लगा के, तो आपका स्मार्टफोन हमेशा के लिए डेड हो सकता है। तो ऐसी गलती ना करें, वरना आपका स्मार्टफोन तो जाएगा ही और आपका डेटा भी सारा लॉस हो जाएगा। तो इस कंडीशन पे आप दो काम करते हैं, या तो आप जाते हैं सर्विस सेंटर या फिर आप यूट्यूब की वीडियोज़ को देख के उसे अनलॉक करने की कोशिश करते हैं। तो आज हम आपको यही बताएंगे कि आप घर बैठे भी इसे अनलॉक कर सकते हैं। वो कौन-कौन से मेथड हैं जिसे अप्लाई करके आप अपने स्मार्टफोन को अनलॉक कर सकते हैं। चलिए अब यहाँ पे हम वही बताने वाले हैं, आप ध्यान से देखें। आप जब नीचे की तरफ ध्यान से देखेंगे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे। पहला है राइट साइड में बैक का बटन, दूसरा है लेफ्ट साइड में इमरजेंसी कॉल का बटन, जो आप यहाँ पे देख रहे हैं। हम इमरजेंसी कॉल को यहाँ पे ओपन करेंगे। जैसे इसे क्लिक करेंगे आपके सामने इमरजेंसी कॉल्स ओनली का पेज खुल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे लाइव देख सकते हैं। हम यहाँ पे जो भी स्टेप्स लेंगे वो सारे लाइव लेंगे कि आपको ऐसा ना लगे कि हमने यहाँ पे कुछ ये एक्स्ट्रा मतलब ये जो मेथड है वो अप्लाई किया है ताकि आपको समझ में ना आए। हम यहाँ पे जो भी करेंगे लाइव करेंगे और आप भी अपने स्मार्टफोन को जो कि लॉक हो गया है उसमें भी लाइव एक्शन आप ले ये अप्लाई करते रहें ताकि आप भी इसके साथ साथ अपने स्मार्टफोन को अनलॉक कर पाएँ। हम यहाँ पे एक सीक्रेट कोड को इंटर करेंगे। जी हाँ, उस कोड को इंटर करेंगे जिसके इस्तेमाल करने से आपका अनलॉकिंग मोड ऑन हो जाएगा। जी हाँ, तो चलिए वो कोड यहाँ पे पहले इंटर करते हैं। वो कोड है star hash eight double nine और हैश। जैसे ही हम यहाँ पे हैश क्लिक करेंगे आप लोग देख सकते हैं हमारे हैंडसेट में इंजीनियर मोड एक्टिवेट हो गया है। जी हाँ, अब चूंकि इसके बारे में थोड़ा मैं, आ, मैं आपको बता दूं, इंजीनियर मोड एक ऐसा पेज है जिसका इस्तेमाल करते हुए आप अपने हैंडसेट के जितने भी सॉफ्टवेयर के रिगार्डिंग प्रॉब्लम होते हैं आप उसे रिपेयर कर सकते हैं या फिर ठीक कर सकते हैं। लेकिन यदि आप इस इंजीनियर मोड के बारे में नहीं जानते हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है आप इस पेज पे अपने मन से कोई सा भी सेटिंग ओपन ना करें, उसके सेटिंग को आप चेंज ना करें, वरना आपका स्मार्टफोन हमेशा के लिए परमानेंट ख़राब हो सकता है। यदि आप इसके बारे में नहीं जानते हैं तो आप हमें कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम इसके ऊपर एक स्पेशल वीडियो बनाने वाले हैं जिसे जानने के बाद आप स्मार्टफोन के मास्टर बन जाएंगे और इन फ्यूचर आपको कभी भी सर्विस सेंटर जाना नहीं पड़ेगा। जब आपके हैंडसेट में सॉफ्टवेयर के रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम होगा आप उसे खुद से ठीक कर पाएंगे। फिलहाल इसमें आ, कैसे आपके हैंडसेट को अनलॉक करना है पहले ये जान लेते हैं।
इन सारे ऑप्शनों में आपको एक ऑप्शन है जिसका नाम है मैनुअल टेस्ट, उसे खोजना होगा, जो यहाँ पे आप नंबर फोर पे देख सकते हैं। तो चलिए इसे ओपन करते हैं। जैसे ही आप मैनुअल टेस्ट को ओपन करेंगे, आपके सामने एक नया पेज खुल जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे लाइव देख सकते हैं। लेकिन आपको यहाँ पे कुछ भी स्टेप नहीं लेना है, आपको इस तरह से स्वाइप करना है और सबसे लास्ट के पेज पे चले जाना है, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। अदर वाला पेज होगा, हम यहाँ पे पहुँच गए। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको यहाँ पे कुछ ज़रूरी बातें बतानी है। इसके लिए मैं इस फ़ोन को थोड़ा जूम कर देता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक ऑप्शन है जिसका नाम है नंबर फोर पे मेन बोर्ड वर्जन। आप इसमें अपने लॉक हुए हैंडसेट में इसे क्रॉस चेक करें। यदि आपका भी मेन बोर्ड वर्जन भी 1.1 है तब तो आपका स्मार्टफोन अनलॉक हो जाएगा बहुत आराम से। लेकिन यदि इससे अलग है तो आप समझ लीजिए कि आपका आउटडेटेड जो वर्जन है वो है और आपको पहले उसे अपडेट करना होगा सेम इसी अपडेटेड वर्जन में। लेकिन दिक्कत यहाँ पे यह है कि हर एक हैंडसेट का मेन बोर्ड वर्जन या डेटाबेस वर्जन अलग-अलग होता है और सबको इसी अपडेटेड वर्जन में चेंज करने का मेथड भी अलग-अलग है। तो मैं किसी एक के बारे में बात नहीं करूँगा। तो इससे अच्छा है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट में बताएँ आपके पास किस कंपनी का कौन सा फ़ोन है और उसका मेन बोर्ड वर्जन क्या है, ताकि मैं या फिर हमारी टीम आपको एक आपकी हेल्प मतलब आपकी हम लोग हेल्प भी देंगे कि आप किस तरह से इसे आप अपडेट कर सकते हैं, वो भी एक से दो मिनटों में। फ़िलहाल इसे आप किस तर, किस तरह से चेंज करेंगे आप उसके लिए कमेंट करें चैनल को सब्सक्राइब करते हुए। फ़िलहाल हम ये मान के चलते हैं कि आपका भी सेम यही है, तो आपको क्या स्टेप लेना है, आपको इसी मेन बोर्ड वर्जन को कंटिन्यूअसली 11 टाइम्स क्लिक करना है, 11 बार। तो चलिए इसे क्लिक करते हैं। One two three four five six seven eight nine ten eleven. जब आप इसमें 11 टाइम्स क्लिक करते हैं आपका हैंडसेट अनलॉक होने के लिए रेडी हो जाता है और इसका आ, आपको बस लास्ट स्टेप लेना है, उसके बाद आपका हैंडसेट अनलॉक हो जाएगा। वो लास्ट का स्टेप है नंबर थ्री पे दिए हुए की स्टेटस को क्लिक करना। तो चलिए इसे भी यहाँ पे क्लिक कर, आ, क्लिक करते हैं। जैसे ही आप इसे क्लिक करेंगे आप ये देख सकते हैं आपके स्मार्टफोन का जितना भी लॉक होगा, पिन पैटर्न पासवर्ड, वो सारा यहाँ पे टूट जाएगा सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट में आपको एक नया पासवर्ड लगा लेना है ताकि आपका स्मार्टफोन दोबारा से लॉक ना हो जाए। अब आपको इसे चेक करना है कि आपका स्मार्टफोन अनलॉक हुआ या फिर नहीं हुआ। तो चलिए चेक करने के लिए चलते हैं इसके होम स्क्रीन पे। और दोस्तों आपने यहाँ पे देखा, वो भी हम यहाँ पे लाइव दिखा रहे हैं, हमने सक्सेसफुली इसी मेथड से इस हैंडसेट को अनलॉक कर लिया। यदि आपका हैंडसेट अनलॉक नहीं हुआ है तो बिना देर किए चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं आपके पास किस कंपनी का कौन सा मॉडल है और उसका मेन बोर्ड वर्जन या डेटाबेस वर्जन क्या है, ताकि हम आपकी भी हेल्प कर सकें उसे अनलॉक करने के लिए।